Hey friends, welcome to Origins e-Shala और आज हम देखने वाले हैं Digital electronics का एक और important flip flop that is T flip flop यानी Toggle flipflop. तो नाम से ही पता चलता है भाई कुछ तो टॉगलिंग का एक्शन कर रहा है या कुछ तो टॉगलिंग का इसका वर्किंग होगा। तो एग्जैक्टली हम लोग जो JK Flipflop में टॉगल स्टेट देखते हैं उसी का थोड़ा सा मॉडिफिकेशन है। अब जो Toggle flipflop है अगर आप देखने वाले हैं तो ऑब्वियसली इसमें क्या क्या पढ़ेंगे हम लोग, तो आपको मैं बेसिक्स बता दूंगी। सबसे पहले तो इसका डायग्राम, इसका Truth Table और इसका जो बेसिक सर्किटरी होता है वो देखेंगे। फिर हम लोग नेक्स्ट जो वीडियो होगा उसमें देखेंगे इसका characteristic table, excitation table and state diagram. तो फिलहाल चालू करते हैं हमारा जो बेसिक डायग्राम होता है उससे। तो अगर मैं बोलूँ Toggle flipflop आप बना रहे हैं तो ऑब्वियसली इसका कुछ तो गेट्स का कंस्ट्रक्शन होगा, जैसे हर एक Flipflop का होता है। तो यहाँ पे जो पहला कंस्ट्रक्शन मैं आपको दिखा रही हूँ, this is the construction of T flipflop using NOR latch. तो देखिए ये इतना पार्ट NOR latch है, बाद में पीछे एंड गेट्स लगाए गए हैं, जैसे जो हमारा रेगुलर Flipflop होता है, अगर आपने देखा होगा एस आर Flipflop भी हमने इसी तरह से गेट से बना के देखा है, तो वही कंस्ट्रक्शन है, बस इसमें दो चीजें एक्स्ट्रा की गई है। तो मैंने आपको पहले भी बताया था जो एस आर Flipflop है it is like the head flip flop, उसके मॉडिफिकेशन से ही बाकी सारे Flipflop और बाकी सब डायग्राम्स बनते हैं। तो यहाँ पे भी अगर आप देखेंगे इतना पार्ट एस आर Flipflop में भी होता है। अब इसमें किया क्या है एक्स्ट्रा, तो सबसे पहले जो हमारे आउटपुट है Q और Q complement, तो अगर आप ध्यान से देखेंगे ये जो Q है इसको घुमा के पीछे एंड गेट में दिया गया है। सिमिलरली Q complement है इसे भी नीचे से लेके एंड गेट में दिया गया है, तो it is like feedback दिया है। तो एक ये चीज होती है NOR latch वाले डायग्राम में, और दूसरा होता है T flipflop का जो इनपुट है वो। तो आप देख सकते हैं T flipflop दोनों ही एंड गेट में शॉर्ट करके दिया गया है। तो ये जो कंस्ट्रक्शन है this is the construction of T flipflop, toggle flipflop using NOR latch. अब ये जो थोड़ा सा अगर आप ध्यान से देखेंगे ना, इस कंस्ट्रक्शन को अगर आप कंपेयर करना चाहे you can also compare it with JK flipflop, क्योंकि JK Flipflop में ऑब्वियसली वो भी एसआर का ही मॉडिफिकेशन होता है, उसमें क्या करते हैं हम लोग ये फीडबैक देते हैं। तो देखिए इधर फीडबैक वाला तो पार्ट किया ही है, बस instead of giving them two individual inputs, अगर आप JK Flipflop में देखते हैं वहां पे दो अलग अलग इनपुट होते हैं, जे होता है और के होता है। T flipflop में एक ही इनपुट है, यानी जैसे मैंने कहा कि JK Flipflop का जो टॉगल स्टेट होता है उसी का एक स्पेसिफिक Flipflop बनाया गया है। अब यही कंस्ट्रक्शन अगर हम चाहें तो नैंड latch में भी ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो मैं आपको दूसरा डायग्राम भी दिखा रही हूँ। This is the construction of T flip flop using NAND latch. अब अगर आप एग्जाम में अगर अटेम्प्ट कर रहे हैं तो आप थोड़ा क्वेश्चन देख लीजिएगा कि आपको किस तरह के लैच से पूछा गया है, because कई बार स्पेसिफिकली लिखा जाता है कि आप प्लीज नैंड लैच से ही बनाइए या नैंड गेट से बनाइए, तो आप ये वाला डायग्राम प्रेफर करेंगे, अदरवाइज आप ये भी बना सकते हैं। यहाँ पे कई बार कंफ्यूजन हो जाती है अगर आप बुक में या कहीं पे भी देखेंगे, क्योंकि एक ही डायग्राम दिया होता है, बट दोनों ही सही है, दोनों का Truth Table एग्जैक्टली सेम आएगा।
अब जैसे मैंने आपको इसका कंस्ट्रक्शन समझा है तो नैंड वाले का भी बता देती हूँ। तो नैंड वाले को तो अगर आपने मेरा JK Flipflop का वीडियो देखा होगा, आप इमीडिएटली कैच करेंगे तो एग्जैक्टली सेम है जो हमारे नैंड गेट का कंस्ट्रक्शन होता है। ये हमारा नैंड latch है, फिर पीछे नैंड गेट्स दिए गए हैं दो। क्यू कॉम्प्लीमेंट हम ऊपर में जो जे वाला होता है इनपुट उसके साथ देते हैं और क्यू को के के साथ देते हैं। तो इतना कंस्ट्रक्शन सेम है। अगेन मैंने कहा था कि जे के का जो टॉगल स्टेट है तो जे और के को अगर मैं वन करती हूँ that is my toggle state, तो यहाँ पे वही करने वाले हैं। देखिए टी दिया है और टी को शॉर्ट कर दिया है, तो अगर आप एक में वन देंगे तो नीचे भी अपने आप वन आ जाएगा। तो this is the basic construction of T flip flop, दोनों ही तरह से मैंने समझाया है। अब इसका जो Truth Table है वो हम देख लेते हैं कि इसके Truth Table में क्या क्या हम लोग को इनपुट आउटपुट में देखने मिलता है। तो कोई भी एक डायग्राम उठाना होता है तो हम लोग जो यूजली अगर आप बुक में देखेंगे ना नैंड latch वाला होता है, मैंने कई बार यही देखा है, इनफैक्ट इंटरनेट पे भी ज़्यादातर यही मिलता है, तो मैं यही डायग्राम एक्सप्लेन कर रही हूँ। अब ये जो कंस्ट्रक्शन है इसमें एक चीज़ हमें ध्यान रखनी है कि चाहे आप नैंड latch लें चाहे NOR latch लें, पर अगर आपका जो डायग्राम है उसमें क्लॉक बंद होगी तो ऑब्वियसली आपका जो सिग्नल है या आप जो भी इनपुट दे रहे हैं वो प्रोसेस नहीं होगा, तो वो तो कॉमन रूल होता है। अगेन इसी चीज़ को आप ब्लॉक डायग्राम से अगर बोलते हैं सिंबॉलिकली रिप्रेजेंट करना है, तो अगर कोई बोल रहा है कि how you how do you represent J K flip flop as T flip flop, तो ये कई बार एक state diagram के थ्रू भी काफ़ी लंबा चौड़ा क्वेश्चन बनता है कि आप एक Flipflop से दूसरा Flipflop बनाते हैं। तो ये क्वेश्चन का सिंपल जवाब ये है कि अगर कोई बोल रहा है कि भाई JK Flipflop से टी कैसे बनता है, सिंपल है कि शॉर्ट कर दीजिए और वन इनपुट दे दीजिए, ऑब्वियसली आपका T flipflop बन जाएगा। अब जैसे मैंने कहा कि यहाँ पे जो हम सर्किट में इनपुट वगैरह देंगे इसका आउटपुट पे क्या रिजल्ट होगा, तो Truth Table देखना है हमें। तो Truth Table हम लोग बनाएंगे, पर अगर जैसे मैंने कहा ये JK Flipflop का डेवलपमेंट है तो JK Flipflop के रेफरेंस से हम लोग इसको देखेंगे तो हमें थोड़ा आसान पड़ेगा। तो इसका Truth Table हम लोग यहीं से डेवलप करने वाले। कैसे, जैसे मैंने कहा यहाँ पे शॉर्ट है तो जे और के शॉर्ट है, अगर आप डायरेक्ट शॉर्ट करते हैं तो ऑब्वियसली इनपुट कौन से कौन से ले सकते हैं। सपोज मैंने यहाँ पे जीरो रखा तो ऑब्वियसली नीचे भी जीरो जाएगा, यानी मैं बोल सकती हूँ ये जो जे के जीरो जीरो वाला इनपुट है ये एक आने वाला है। दूसरा अगर यहाँ पे मैंने वन रखा तो नीचे भी ऑब्वियसली वन जाएगा। तो देखिए ये दोनों इनपुट आउटपुट ही मुझे मिलेंगे और ये जो दूसरे स्टेट्स हैं ये कैंसिल ऑफ हो जाएंगे, ये यूज नहीं हो सकते। T flipflop में ये दोनों स्टेट यानी जीरो वन और वन जीरो वाला स्टेट एग्जिस्ट नहीं करता। तो हमारे पास दो ही स्टेट होते हैं T flipflop में, ये जो जेके का जीरो जीरो वाला होता है वो और वन वन वाला होता है वो। अब जैसे यहाँ पे हम लोग जेके लिख रहे थे तो ऑब्वियसली अगर आप टी के रेफरेंस में लिखेंगे तो वहां पे इनपुट क्या होगा, टी, तो हम लोग उसी के अकॉर्डिंग ले रहे हैं। तो आप देखिए यहाँ पे जो इनपुट है क्या क्या लिया है, मैंने लिया है क्लॉक, फिर लिया है क्यू एन। क्यू एन मैंने इसलिए स्पेसिफिकली लिया है, रीजन इज यहाँ पे जो हमारा स्टेट है वो टॉगल स्टेट होगा। तो टॉगल होने के लिए हमें पता तो होना चाहिए भाई किसका टॉगल हो रहा है। अगर जीरो है तो उसका टॉगल होके वन होगा, पर हर बार टॉगल हो जाए ये जरूरी नहीं है। तो वहां पे क्या कंडीशन है वो हम देख सकते हैं। फिर टी जो आप इनपुट देंगे इधर जीरो और वन, तो अगेन टी के लिए दो ही इनपुट हमें मिलेंगे, क्योंकि एक ही इनपुट हम प्रोवाइड कर पा रहे हैं, तो या तो जीरो होगा या तो वन होगा, और हम लोग उसके रिस्पेक्ट में आउटपुट चेक कर लेंगे। अब यहाँ पे जैसे मैंने कहा क्लॉक, तो मैं सबसे पहले वही बोलती हूँ भाई क्लॉक ही बंद कर दी मैंने, यानी क्लॉक बंद है तो ये तो हेड है। हमेशा मैं बोलती हूँ कि it is like the head of the class, तो ये कुछ नहीं बोलेगा तो पूरा अंदर कुछ नहीं कर सकती क्लास भी, बच्चे कुछ नहीं कर सकते। तो हमारे Flipflop में भी यही होता है, अगर आपकी क्लॉक बंद है तो आप चाहे कुछ भी इनपुट दे दीजिए, डजेंट मैटर। तो यहाँ पे मैं एक्स इसलिए लिख रही हूँ, कुछ भी हो इनपुट, या तो वन हो या जीरो हो, डजेंट मैटर, आउटपुट जो है वैसे के वैसे ही रहेगा। यानी अगर सपोज आप कुछ कर रहे थे, अचानक क्लॉक बंद कर दी और मैं बोल रही हूँ आउटपुट जीरो था, फिर मैं इनपुट चेंज करने की ट्राई करूंगी one zero one zero anything, कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। आउटपुट जीरो था मतलब वो जीरो पे होल्ड कर लेगा, उस स्टेट को रिटेन करके रखेगा क्योंकि क्लॉक बंद है। तो ये एक स्टेट हुआ, ये हमारा होल्ड स्टेट होता है। नेक्स्ट स्टेट, अब मैं सबसे पहले तो क्लॉक को ऑन करूंगी क्योंकि ऑब्वियसली मुझे Flipflop की वर्किंग लेनी है, तो मैंने क्लॉक वन कर दी। अब T flipflop में यहाँ पे मैं देखिए जीरो इनपुट दे रही हूँ, तो अगर आप यहाँ पे जीरो इनपुट देंगे तो यहाँ पे क्या होगा वो हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे क्यू एन आउटपुट आएगा, यानी जो है वैसे के वैसे, तो अगेन आउटपुट जीरो ही रहेगा। जैसे मैंने कहा आप जेके से रेफरेंस ले सकते हैं, तो देखिए क्लॉक वन है, यहाँ पे जेके जीरो जीरो जब होता है तो वो होल्ड स्टेट देता है। तो यहाँ पे ऑब्वियसली जेके के इन टर्म्स में अगर आप देखेंगे तो जीरो आ रहा है, तो यहाँ पे जीरो दोनों में गया, तो एक्चुअली ये होल्ड स्टेट बता रही है, यानी जो है वैसे के वैसे ही रहेगा। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे मैंने एक स्टेट लिया है, let's say मैंने क्यू एन जीरो रखा था और टी जीरो था, तो ये मैंने क्यू एन लिखा है जानबूझ के। आप सोचिए जरा आउटपुट क्या होगा, दो मिनट जरा सोचिए। क्यू एन मेरा जीरो था पहले, मैंने टी को बंद रखा यानी होल्ड स्टेट है, तो ये क्यू एन क्या होगा, ऑब्वियसली ये जीरो होना चाहिए, तो ये जीरो ही होगा। ये मैंने क्यू एन रखा है बट ये जीरो होगा, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट, अब यहाँ पे मैं बोल रही हूँ कि चलिए नेक्स्ट स्टेट ट्राई करते हैं, तो यहाँ पे मैं अब ले रही हूँ एक इनपुट let's say zero. तो यहाँ पे मैंने जीरो इसलिए स्पेसिफिकली मेंशन किया है ताकि हमें पता चले कि टॉगल होने के बाद आने क्या वाला है। तो यहाँ पे मैंने जीरो रख दिया, तो हमारा क्यू जीरो है। अब यहाँ पे मैं टी को वन करती हूँ, यानी मैं इसको एक्टिवेट कर रही हूँ, तो ये वाली कंडीशन एक्टिवेट हुई जेके की, जेके दोनों वन यानी टी भी ऑब्वियसली वन है, तो इसका टॉगल स्टेट वर्किंग में आ जाएगा। हमने टॉगल स्टेट काफी अच्छे से देखा है डिटेल में, तो अगर आपने JK Flipflop का टॉगल स्टेट नहीं देखा एक बार देख लीजिएगा, अगर आपको कुछ कंफ्यूजन है दूर हो जाएगी। यहाँ पे जैसे ही हमारा टी वन होगा ये स्टेट टॉगल करेगा, यानी देखिए जो जीरो आउटपुट था मेरा वो वन हो गया, तो this is my toggling, यानी जीरो का वन हो गया आउटपुट। अब ये जो टॉगलिंग है ये हमें खास ध्यान ये रखना है कि टॉगलिंग सिर्फ कब एक्टिवेट होती है, जब टी वन होता है। तो इसका मतलब क्या है, let's say यहाँ पे आउटपुट वन आया है तो ये वन तो रहेगा।
अब अचानक से ये जो वन आउटपुट है मैं वैसे के वैसे रख रही हूँ और टी को मैंने जीरो कर दिया, तो क्या अब मेरा आउटपुट टॉगल होगा? क्या ये जो वन है ये जीरो में कन्वर्ट होगा? नहीं होगा, ये वन का वन ही रहेगा क्योंकि मेरा जो जीरो स्टेट है ये होल्ड स्टेट रिप्रेजेंट करेगा। तो यहाँ पे जब मेरा इनपुट जीरो है टी में और यहाँ पे आउटपुट जो है वैसे के वैसे रहेगा, तो यहाँ पे देखिए ये स्टेट मैं मेंशन कर देती हूँ कि सपोज लेट्स से क्यू एन वन था और मैं बोल रही हूँ कि भाई मैंने टी को बंद कर दिया तो टॉगल होगा क्या? नहीं होगा, जो है वैसे के वैसे ही आ जाएगा, तो हमारा आउटपुट वैसे के वैसे कैप्चर कर लेगा। अब नेक्स्ट स्टेट, चलिए अभी भी कंडीशन वही रखते हैं। मैं बोल रही हूँ कि अभी मैंने टी को वन किया है और आउटपुट भी वन है। अब ये स्टेट वर्किंग करेगा, क्यों? यहाँ पे आउटपुट वन है और मैंने टी को वन किया तो ये टॉगलिंग को एक्टिवेट करेगा ऑब्वियसली, तो यहाँ पे आउटपुट क्या हो जाएगा? जीरो। तो यहाँ पे हमारा स्टेट टॉगल होगा। यानी यहाँ पे जब आप T flipflop पढ़ते हैं खास ध्यान ये रखना है कि टॉगलिंग मतलब ऐसे नहीं कि टी लगा दिया तो चालू ही हो गया और टॉगल होता ही रहेगा, पर टी जब वन है तभी वो टॉगल स्टेट कैप्चर करेगा, अदरवाइज या तो वो होल्ड स्टेट में रहेगा या तो क्लॉक ही बंद है तो वो कुछ करेगा ही नहीं, ऑब्वियसली बंद रहेगा। तो ये होता है हमारा basic truth table of T flip flop. I hope आपको बेसिक्स तो इसके समझ आ गए होंगे। अगर आपको टॉगलिंग के कंसेप्ट में कुछ इश्यू है, you can visit my playlist, वहाँ पे JK Flipflop होगा, आप वहाँ पे देख सकते हैं। वहाँ पे टॉगलिंग मैंने काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन की है, तो आपको टॉगलिंग भी अच्छे से आ जाएगी। तो इस वीडियो के लिए तो इतना ही। अब जो हमारा नेक्स्ट वीडियो होगा वहाँ पे हम characteristic table, excitation table, state diagram और बाकी सब चीज़ें देखेंगे। तो आप तब तक बने रहिए हमारे चैनल पे। तो don't forget to subscribe our channel, तो आपको हमारे जो लेटेस्ट वीडियोस हैं वो मिलते रहेंगे। और अगर आप Digital electronics या और भी इंजीनियरिंग से सब्जेक्ट से रिलेटेड बुक्स डाउनलोड करना चाहते हैं, you can definitely visit our blog, link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप वहां से फ्री बुक्स की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। Till then bye bye, I will see you in the next video.